हेलो दोस्तों, मेरा नाम अमित है। NDT and quality YouTube channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, थोड़े टाइम पहले मैंने हॉल टाइप IQI का एक वीडियो बनाया था। तो IQI क्या है और IQI आपको कैसे यूज़ करना है, ये सब डिटेल मैंने ये वीडियो में बताया हुआ था। तो IQI मतलब कि Image Quality Indicator, जिसको हम Penetrameter या पैनी भी बोलते हैं। तो ये वीडियो में मैंने हॉल टाइप IQI का बात किया हुआ था। आज के इस वीडियो में हम वैसे ही दूसरा एक IQI होता है, इसको वायर टाइप IQI बोलते हैं। तो ये वीडियो में हम वायर टाइप IQI कैसे काम करता है और ASTM के हिसाब से, ASTM मतलब American Society for Testing Materials, तो ASTM के हिसाब से वायर टाइप IQI के कितने सेट होते हैं और उसका सिलेक्शन आपको कैसे करना है, मतलब कि आपका कोई भी जॉब है उसकी थिकनेस के हिसाब से वायर टाइप IQI का सिलेक्शन आपको कैसे करना है, ये वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो वीडियो को आप पूरा देखिए और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और ये वीडियो भी अपने दोस्त और कलीग लोगों को शेयर करिए। तो सबसे पहले हम Image Quality Indicator क्या होता है ये देख लेते हैं। तो IQI और penetrameter is used to ensure that minimum required sensitivity is there on the radiography film. तो IQI या उसको आप Penetrameter भी बोल सकते हैं या इसको शॉर्ट में पैनी भी बोलते हैं। उसका यूज क्या है, आपका radiography का जो फिल्म है वो फिल्म में सेंसिटिविटी, मिनिमम सेंसिटिविटी इंश्योर करने के लिए IQI का यूज होता है। तो sensitivity of radiography film is minimum size of discontinuity that can be detected in that radiography film. तो सेंसिटिविटी किसको बोलेंगे, आपका फिल्म का सेंसिटिविटी जो है वो कैसे पता चलेगा, तो कुछ मिनिमम साइज का डिसकंटिन्यूटी जो है वो आपकी RT film में दिखता है कि नहीं, वो आपको पता होना चाहिए। तो अगर वो साइज का डिसकंटिन्यूटी आपकी फिल्म में दिखता है तो आपका फिल्म का सेंसिटिविटी ओके है। तो ये मिनिमम साइज कितना रहता है वो हम आगे देखेंगे, पर अभी के लिए ये याद रखना है कि आपका फिल्म का सेंसिटिविटी जो है वो कुछ डिसकंटिन्यूटी जो है वो मिनिमम साइज का कितना डिटेक्ट कर सकता है वो डिपेंड है आपके फिल्म का सेंसिटिविटी के ऊपर।
To ensure that we are getting required sensitivity we are using IQI और penetrameter. ठीक है, तो ये सेंसिटिविटी चेक करने के लिए या इंश्योर करने के लिए हम IQI का यूज करते हैं। इसको Penetrameter या पेनी भी बोल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे लिखा है most of the codes and specification ask for minimum sensitivity of 2%। ठीक है, तो मोस्ट ऑफ कोड और स्पेसिफिकेशन आप देखोगे तो उसमें 2% सेंसिटिविटी का रिक्वायरमेंट दिया रहता है। तो ये 2% सेंसिटिविटी है वो आपको कैसे फाइंड आउट करना है वो हम आगे देखेंगे। In the below example you will understand what is mean by 2% sensitivity और we can say IQI selection formula. ठीक है, तो 2% सेंसिटिविटी जो है वो आपको कैसे निकालना है वो देखेंगे। अभी मैं यहाँ पे बता दूं कि कोड और स्पेसिफिकेशन जो मोस्ट ऑफ यूज होते हैं उसमें 2% सेंसिटिविटी दिया हुआ है, पर ऐसा जरूरी नहीं है। कई बार कोई कोड और स्पेसिफिकेशन या आपका कंपनी के स्टैंडर्ड में 1% सेंसिटिविटी भी हो सकता है। ठीक है, उसके अलावा ज़्यादा सेंसिटिविटी मतलब कि 4% सेंसिटिविटी भी हो सकता है। ठीक है, तो डिपेंड है कि आप कौन सा स्पेसिफिकेशन या स्टैंडर्ड यूज़ कर रहे हैं, तो उसके हिसाब से ये नंबर जो है आपको यूज़ करना है। तो ये 2% सेंसिटिविटी है वो कैसे काम करता है उसके लिए एक एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे दिया हुआ है। Suppose you have to radiograph a plate to plate welded joint of 10 mm thickness. ठीक है, तो हमारा जॉब का थिकनेस है वो कितना है, T is equal to 10 mm। 10 mm का प्लेट का हमको वेल्डिंग का radiography लेना है। The specification ask for 2% sensitivity. ठीक है, तो इसमें हमको 2% सेंसिटिविटी चाहिए। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, ये आपका T जो है 10 mm उसका 2% लेना पड़ेगा। तो आप 10 mm का 2% निकालोगे तो आपको 0.2 mm मिलेगा। ठीक है, 0.2 mm। वैसे ही सपोज आपका प्लेट का थिकनेस 20 mm है सपोज, बराबर, मैं एक दूसरा एग्जांपल देता हूँ। तो 20 mm का आप 2% करेंगे, ठीक है, तो आपको कितना मिलेगा, ऐसे आपको करना है, देखिए 20 into 2 divide by 100। ठीक है, तो ये जो आंसर आपको मिलेगा वो 20 का 2% रहेगा, बराबर। वैसे ही कोई भी आपका प्लेट का थिकनेस है तो उसका 2% आप निकाल सकते हो। तो अभी हमारा सपोज प्लेट का थिकनेस 10 mm है तो उसके लिए ऐसे रहेगा, देखिए 10 into 2 divide by 100। तो ये आप करोगे तो फाइनल आंसर आपको 0.2 mm मिलेगा।
ठीक है, तो आपका ये 10 mm थिकनेस का 2% कितना मिला आपको, 0.2 mm। So in the radiography film a discontinuity of size from 0.2 mm should be visible. ठीक है, तो आपका radiography का जो फिल्म है उसमें जो डिफेक्ट दिखता है, जो डिसकंटिन्यूटी दिखता है, उसका साइज जो है वो 0.2 mm या उससे ज़्यादा होना चाहिए। मतलब कि मिनिमम 0.2 mm का डिसकंटिन्यूटी जो है वो आपके फिल्म में दिखना चाहिए। ठीक है, तो आपका फिल्म जो है उसका सेंसिटिविटी 2% बोला जाएगा। In other words, at least the discontinuity starting from the size of 0.2 mm should be visible. In other words, the minimum size of the discontinuity that should be visible in the radiography film is 0.2 mm. बराबर, मतलब कि मिनिमम साइज ऑफ डिसकंटिन्यूटी जो आपके फिल्म में दिखना चाहिए वो कितना रहेगा, 0.2 mm। बराबर, तो ऐसे करके आपको ये कैलकुलेशन करना है। Now, how will you measure that the radiography film is having minimum 2% sensitivity? We have to use the instrument called IQI or penetrameter. बराबर, तो आपको पता कैसे चलेगा कि आपका जो फिल्म है उसमें 2% सेंसिटिविटी है, मतलब कि जो साइज आपने यहाँ पे सिलेक्ट किया है, जैसे यहाँ पे 0.2 है, बराबर, वो कैसे आपको पता चलेगा, तो उसके लिए IQI या Penetrameter का यूज होता है। IQI is a set of standard wires having standard diameter. तो वायर टाइप IQI जो है उसमें वायर्स रहते हैं जिसका स्टैंडर्ड डायमीटर रहता है और ये सॉलिड वायर रहते हैं। Hole type IQI is also used. In that case it will be standard thickness plates with standard diameter holes. बराबर, तो हॉल टाइप IQI का मैंने अलग से वीडियो बनाया है, उसमें क्या रहता है कि एक आपका प्लेट रहेगा और उसमें ये ऐसा 3 हॉल रहेगा। ठीक है, ये हॉल का साइज जो है वो स्टैंडर्ड रहेगा, वो आपका हॉल टाइप IQI का क्या नंबर है उसके हिसाब से ये तीनों हॉल का डायमीटर रहता है। तो ये हॉल टाइप IQI का जो मैंने वीडियो बनाया है वो आप पूरा देखिएगा तो उसमें आपको ये समझ में आ जाएगा। अभी के लिए हम वायर टाइप IQI जो है वो देखने वाले हैं। तो वायर टाइप IQI में स्टैंडर्ड आपका वायर्स रहता है और उसका अलग अलग डायमीटर रहता है और ये सॉलिड वायर रहता है। उसके बाद The IQI is placed on radiography film while doing the radiography. The image will be caught in the film. If the wire having 0.2 mm diameter is visible in the radiography film, then we can say that film is having sensitivity of this 2%. बराबर। तो जैसे आप suppose wire type IQI use करते हो और जो वायर है उसका डायमीटर जो है वो 0.2 mm है, बराबर। तो जैसे हमने आगे कैलकुलेशन किया कि आपका वेल्ड प्लेट है उसका थिकनेस जो है वो 10 mm है, ठीक है, 10 mm का आपका प्लेट का थिकनेस है। तो उसके हिसाब से आप देखने बैठे तो आपको 2% सपोज सेंसिटिविटी चाहिए, तो 2% सेंसिटिविटी के लिए 0.2 mm का कोई डिसकंटिन्यूटी आपको दिखना चाहिए। तो इसमें डिसकंटिन्यूटी जो है वो हम वायर रख लेते हैं सपोज, बराबर। तो कोई वायर टाइप IQI आप यूज करो और उसमें 0.2 mm का वायर है वो आपको दिख रहा है, ठीक है, 0.2 mm डायमीटर वाला वायर आपको दिख रहा है फिल्म में, तो इससे क्या बोल सकते हैं कि आपका फिल्म का जो सेंसिटिविटी जो है वो 2% है, ठीक है। The IQI that is commonly used is of ASTM and DIN standard. तो जनरली ASTM और DIN standard जो है इसके IQI है वो ज़्यादातर यूज होते हैं। We will discuss about how the IQI is selected based on ASTM standard, बराबर। तो अभी के लिए हम यहाँ पे ASTM standard जो है उसके IQI है वो कैसे सिलेक्ट करेंगे उसमें वो देखते हैं। तो उसके लिए एक टेबल देखेंगे। तो ये जो टेबल है ये आपको ASME boiler and pressure vessel code section 5 जो है उसका आर्टिकल 2 देखेंगे आप, ठीक है। आर्टिकल 2 जो है वो radiography मेथड के लिए है, उसमें ये टेबल आपको मिल जाएगा। Is the set of ASTM wire type IQI with its wire diameter, ठीक है। तो ये जो टेबल है आपको ASME section 5 के आर्टिकल 2 में मिल जाएगा। ये जो टेबल है ये देखिए, टेबल नंबर जो है वो T233.2 करके ये टेबल नंबर है। इसमें ऐसा लिखा है wire IQI designation, wire diameter and wire identity, ठीक है। तो आपका IQI designation, diameter, identity ये सब मिलेगा। तो डेजिग्नेशन जो है वो यहाँ पे 4 सेट है, देखिए set A, set B, set C and set D। तो सेट A, यहाँ पे सेट B है, set C and set D। ये जो है आपका वायर IQI designation बोला जाता है। वायर का डायमीटर जो है वो पहले कॉलम में दिया हुआ है सब में, और ये जो डायमीटर है ये इंच और mm दोनों में आपको मिल जाएगा। उसके अलावा वायर आइडेंटिटी जो है ये एक टाइप का नंबर दिया हुआ है, ठीक है। तो सेट ए में से एक नंबर से स्टार्ट होगा आइडेंटिटी। उसके बाद एक आप देख सकते हैं एक सेट में 6 वायर होते हैं, ठीक है। तो 1 से लेके 6 नंबर जो है तो वो सेट ए में दिए हुए हैं। उसके बाद सेट बी आप देखोगे तो सेट बी में ये 6 नंबर वाला ये जो वायर है, ठीक है, ये यहाँ पे भी सेट बी में 6 नंबर पहला है, ठीक है। मतलब कि सेट ए का जो लास्ट वायर है वो सेट बी का फर्स्ट वायर है, ठीक है। उसके बाद आगे देखेंगे तो यहाँ पे 11 तक है और सेट बी का 11 जो है वो लास्ट है और वो सेट सी का पहला है, देखिए यहाँ पे। उसके बाद सेट सी का जो लास्ट है वो 16 है, जो सेट डी का फर्स्ट वायर है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे सेट पे ए में सबसे पहले हम देखते हैं तो सेट ए में देखिए तो पहला जो वायर है यहाँ पे उसका डायामीटर वगैरह सब दिया हुआ है, ठीक है। तो डायामीटर आप देख सकते हैं 0.08 mm में है, जो काउंस में दिया है वो mm में है। सेट दूसरा जो वायर आइडेंटिटी 2 नंबर का आप देखें तो 0.10 mm दिया हुआ है, ठीक है। 3 नंबर का 0.13 ऐसे है। तो मतलब कि 1 से लेके आप 6 नंबर तक जाओ तो आगे जैसे आप बढ़ेंगे तो वायर का डायामीटर जो है वो इंक्रीज होता है, वायर डायमीटर are increasing, ठीक है। वैसे ही ये 6 नंबर का वायर आप देखो जिसका डायमीटर 0.15 mm है, वो सेम वायर जो है वो सेट बी में यूज होता है। देखिए यहाँ पे 6 नंबर का डायमीटर जो है वो सेम है जो सेट ए में लास्ट वायर था, ठीक है। तो वैसे ही सेट बी का जो लास्ट है वो सेट सी का पहला वायर होता है, बराबर। तो ऐसे ये 4 सेट है वो यूज होते हैं। उसके बाद यहाँ पे इसमें दूसरी और एक बात, सेट डी जो है लास्ट वाला, ठीक है, ये सेट डी में सबसे लार्जेस्ट डायमीटर वाले वायर होते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे लार्जेस्ट डायमीटर जो है वो ये लास्ट वाला 21 नंबर का वायर है, ठीक है। इसका डायमीटर जो है वो 8.13 mm है, ठीक है। अभी इसको आगे देखते हैं इसको कैसे यूज करना है। Now to our above example, select the set of IQI to be used, how this is done, ठीक है। आपको कैसे यूज करना है तो आगे हमने देखा था एग्जाम्पल, उसमें हमने जो पार्ट यूज किया था वो 10 mm जिसका वेल प्लेट का थिकनेस था, तो उसमें हमको डिसकंटिन्यूटी जो चाहिए वो 0.2 mm का चाहिए था, बराबर। किसके लिए? 2% सेंसिटिविटी के लिए। तो what is the minimum size of the wire to be shown in our radiography film in our example? It is of 0.2 mm। Select the set of wire having 0.2 mm diameter wire। ठीक है, तो इसमें जो वायर यूज करना है वो 0.2 mm डायमीटर वाला वायर यूज करना है। तो देखिए फिर से ये टेबल देख लेते हैं। तो यहाँ पे 0.2 mm वायर जो है हमको कहाँ है, ये यहाँ पे लिया हुआ है, देखिए ये 0.2 mm है। तो उसके लिए इसका सेट ए हमको यूज करना पड़ेगा। ठीक है, और सेट ए में देख सकते हैं ये 6 नंबर का जो वायर है, बराबर, वो आपका सबसे लार्जेस्ट डायमीटर वाला वायर है। तो आप सपोज आपको ये 5 नंबर का वायर देखना है, बराबर, आपको दिख रहा है सपोज, तो 6 नंबर का वायर तो दिख ही रहा होगा क्योंकि वो उससे बड़ी साइज का है। ठीक है, जैसे ये आपका फिल्म होता है उसमें बीच में यहाँ पे वेल्डिंग रहेगा और वायर टाइप IQI है वो ऐसे प्लॉट किया जाता है। ठीक है, इसमें सबसे लार्जेस्ट डायमीटर वाला जो वायर है, बराबर, वो आपको दिखने का चांस सबसे ज्यादा है, वो दिखेगा ही दिखेगा, ऑलमोस्ट दिख ही रहा होता है। ठीक है, तो ये 6 नंबर का वायर दिखेगा और 5 नंबर का आपको दिखना चाहिए। अगर वो 5 नंबर का वायर भी आपको दिख रहा है तो आपका फिल्म का सेंसिटिविटी ओके है। उसके अलावा देखिए 4 नंबर, 3 नंबर, 2 नंबर, ये सब वायर भी आपको दिख रहा है तो अच्छा है। ठीक है, तो आपका 10 mm का प्लेट का थिकनेस है और 2% सेंसिटिविटी चाहिए, तो उसके लिए आपका डिसकंटिन्यूटी का साइज जो है वो 0.2 mm का साइज का डिसकंटिन्यूटी दिखना चाहिए। तो उसके लिए ये सेट ए आपको यूज करना है और 5 नंबर का वायर मतलब कि सेकंड वायर, ठीक है, ये आपका सेकंड वायर होगा क्योंकि यहाँ से आप देखोगे तो उल्टा देखना चाहिए। देखिए ये 1 नंबर का वायर, ये 2 नंबर, ये 3, ये 4, ये 5 और 6, मतलब 1 नंबर का वायर जो है ये 1 नंबर का, वो आपका एक्चुअल में 6 नंबर का हुआ। ठीक है, क्योंकि ये दिखने का चांस सबसे कम है। ठीक है, इसका साइज जो है, वायर का डायमीटर जो है वो सबसे कम है इसके लिए। ठीक है, तो ऐसा आपको उल्टा देखना है। ये 6 नंबर का वायर है वो आपका 1 नंबर का वायर होगा, 5 नंबर का होगा वो आपका एक्चुअल में 2 नंबर का वायर होगा। ठीक है, तो 2 वायर आपको दिखने चाहिए। अगर आपको 2 वायर यहाँ पे दिखते हैं तो आपका फिल्म का सेंसिटिविटी जो है वो ओके है।
अभी आगे देखते हैं इसमें it is in set A, ठीक है। तो 0.2 mm वाला जो डायामीटर का वायर है वो सेट ए में है in the above table and the wire is having the identity of number 5, ठीक है। तो नंबर 5 का आइडेंटिटी नंबर जो है उसका नंबर 5 है। So use the set at the time of taking radiography and if that wire is visible, मतलब कि 2 नंबर का वायर, ठीक है, 5 नंबर का है वो एक्चुअल में दूसरा वायर होगा आपका। 2 wires minimum will be visible, that is wire of thickness of 0.2 mm and 0.25 mm will be visible, ठीक है। तो ये दोनों वायर आपको दिखने चाहिए। In this film, then that radiography film is said to be having 2% sensitivity, ठीक है। तो ये दो वायर आपको दिख रहा है, मतलब कि आपका वायर टाइप IQI का सॉरी आपका 2% सेंसिटिविटी जो है वो अचीव हो गया है। The 2% sensitivity is an old method, or we can say that a thumb rule for calculating sensitivity. ASME BPVC section 5 specifies the wire identity number that shall be minimum visible while taking radiography of material with minimum thickness range as in table below, IQI selection chart. ठीक है, तो अभी तक हमने जो देखा वो 2% सेंसिटिविटी वाला मेथड था। ये जो मेथड है ये ओल्ड मेथड है और इसको आप थंब रूल भी बोल सकते हैं। अभी भी आप कोई एग्जाम देते हो, सपोज ASNT level 3 का radiography का एग्जाम देते हो तो इसके रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पर अभी के लिए अगर आप ASME boiler and pressure vessel code use करते हो तो उसमें उन्होंने IQI selection chart अलग से दिया हुआ है, ठीक है। तो इसमें थिकनेस रेंज के हिसाब से, मिनिमम थिकनेस रेंज के हिसाब से आपका IQI selection chart दिया हुआ है। तो उसके हिसाब से आप डायरेक्टली ही एसेंशियल वायर देख के सीधा ही आप देख सकते हो कि वही आइडेंटिटी वाला वायर आपको दिख रहा है कि नहीं, ठीक है। तो इसके लिए आपको ASME boiler pressure vessel code का सेक्शन 5 जो है और उसका आर्टिकल 2 यूज करना पड़ेगा। तो आर्टिकल 2 में आप देखोगे तो ये टेबल आपको मिलेगा। ये जो टेबल है ये टेबल T276 करके है, ठीक है। टेबल नंबर T276 जो आपको ASME section 5 article 2 में मिलेगा, जिसमें यहाँ पे लिखा है देखिए IQI selection ऐसा करके। तो IQI selection जो है उसमें पहला जो कॉलम है उसमें थिकनेस दिया हुआ है, ये single wall material thickness range लिया हुआ है और ये mm में है, ठीक है। और यहाँ पे इंच में और mm दोनों में दिया हुआ है, मतलब ये पहला दिया हुआ ये इंच में है और काउंस में जो है वो mm में है। ठीक है, तो उसके अलावा सोर्स साइड आपने IQI suppose रखा है और फिल्म साइड रखा है, उसके दोनों के लिए अलग अलग कॉलम है। ठीक है, अगर आपको स्पेशली बोला जाता है कि आपको फिल्म साइड IQI रखना है तभी आपको फिल्म साइड IQI रखना होगा, नहीं तो अगर कोई भी स्पेसिफिकेशन या स्पेसिफाई नहीं किया है कि आपको IQI कहाँ रखना है तो हमेशा सोर्स साइड ही IQI place करना रहता है। उसके अलावा ASME section 5 article 2 जो है उसमें एक चार्ट भी दिया हुआ है कि आपका सोर्स का प्लेसमेंट कैसा है, उसके हिसाब से आपको सोर्स साइड IQI रखना है या फिल्म साइड रखना है। ठीक है, उसका भी एक अलग से वीडियो बना के हम डिस्कशन करेंगे। और अभी के लिए सपोज आपने सोर्स साइड IQI use किया है तो उसमें यहाँ पे wire type essential wire करके एक कॉलम है। ठीक है, तो सपोज हम 10 mm का ही एग्जांपल लेते हैं, आपका मटेरियल का थिकनेस जो है वो 10 mm है, तो यहाँ पे देख सकते हैं 9.5 थ्रू 12.7। ठीक है, तो यहाँ पे 10 mm इसमें हमारा कवर होगा, तो उसके लिए यहाँ पे 7 नंबर का वायर दिया हुआ है। ठीक है, तो 7 नंबर का वायर आपके फिल्म में विजिबल होना चाहिए। ठीक है, 7 नंबर का अभी देखेंगे तो फिर से हमको ये टेबल देखना है। देखिए ये टेबल आप देखोगे ये वाला, ठीक है, वायर आइडेंटिटी वाला हमारा जो टेबल है इसमें 7 नंबर हमको ढूंढना है। ठीक है, तो 7 नंबर आपको कहाँ है ये, ठीक है, 7 नंबर आपको ढूंढना है, तो ये 7 नंबर का वायर आपको विजिबल होना चाहिए। तो इसके लिए आपको सेट बी यूज करना पड़ेगा, बराबर। और सेट बी अगर आप यूज करते हो तो उसमें देखिए उल्टे से आप गिनो तो 1 2 3 4 एंड 5, मतलब कि 5 वायर आपको विजिबल होने चाहिए। ठीक है, तभी आपका ये सेंसिटिविटी जो है वो अचीव हुआ है। ठीक है, इसमें स्पेशली 2% सेंसिटिविटी ऐसा नहीं लिखा हुआ है। ठीक है, अगर आप ASME code use करते हो तो IQI selection के लिए यही चार्ट आपको यूज करना है। ठीक है, इसमें स्पेशली आपका ASME code आप यूज करो तो 2% सेंसिटिविटी ऐसा कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ये सिलेक्शन चार्ट ही डायरेक्टली आपको यूज करना पड़ेगा। तो वैसे ही सपोज आपका जॉब का थिकनेस है 20 mm है, तो इसके लिए यहाँ पे देखिए 19 mm थ्रू 25.4 mm। ठीक है, तो इसमें आप सपोज सोर्स साइड IQI रखते हैं तो यहाँ पे 9 लिखा हुआ है देखिए। ठीक है, तो 9 नंबर का एसेंशियल वायर हमको चाहिए। तो फिर से हमको ये टेबल देखना पड़ेगा। तो ये टेबल में देख सकते हैं 9 नंबर का वायर कहाँ पे है आपका, ये 9 नंबर का वायर है, ठीक है। तो आपको इसमें भी सेट बी का यूज करना पड़ेगा और 9 नंबर का वायर है तो आपका 1, 2 एंड 3, तो 3 वायर है वो यूज करना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसे करके आपको इसमें वायर टाइप IQI है वो सिलेक्शन करना रहता है। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो समझ में आया होगा। तो IQI related हमने दोनों वीडियो बना लिया है। सबसे पहला हॉल टाइप IQI का भी आप ज़रूर देखिए, उसके बाद ये wire type image quality indicator का वीडियो देखिए। तो इसके रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपको पूछा जाए या फील्ड में भी कोई भी आपको क्वेरी आए तो आप इसमें से समझ सकते हैं। अगर आपको इसमें कोई डाउट है तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Okay, thank you.